दिव्यलोक से संदेश, प्रिय मालिक Pujya Babuji Maharaj, रविवार 16 मई 1999 प्रातः 8 बजे। हम तुम्हारी कठिनाइयाँ तथा तुम्हारे प्रयासों को समझते हैं जो तुम बने रहने के लिए करते हो। हम इस बारे में असंवेदनशील नहीं हैं। हमने किन्हीं पहलुओं पर तुम्हें कुछ सुधार प्रदान किए हैं, लेकिन हम सब कुछ नहीं बदल सकते हैं। इन संदेशों को लेकर तुम जो अच्छा कर रही हो उसे जानो, उन्हें तुम जो सह रही हो उस दशा से तुम्हारे मन को हटा लेने दो। पृथ्वी पर समय कम है, यह तैयार करने की एक पाठशाला है और तुम्हारा भविष्य इस पर निर्भर करता है। अच्छे शिष्य बनो जो प्रायः कठिन परंतु रचनात्मक प्रशिक्षण से गुजरने के प्रति कृतज्ञ रहते हैं। सबसे कठिन क्षणों के दौरान स्पष्टतापूर्वक देखो, परिस्थिति का आकलन करने के लिए दूरदर्शिता का सहारा लो। चीज़ों को परिदृश्य में रखो और उचित निष्कर्ष निकालो, यह जानते हुए कि जो ज़्यादातर प्रभावित करता है वह चिंताजनक नहीं है और अंत में समय चीज़ों को सुलझा ही देता है। जब कठिनाइयों से सामना हो तब उन करोड़ों लोगों के बारे में सोचने का प्रयास करो जो अमानवीय परिस्थितियों में रह रहे हैं और जिनके लिए कुछ भी नहीं किया जा रहा है। शेष मानवता को प्रायः इसकी जानकारी रहती है, भावों की अभिव्यक्ति की जाती है और कल्याणकारी कार्य किए जाते हैं, परंतु यह बहुत अपर्याप्त है। तुम्हारे लिए जब सब कुछ खराब हो रहा हो तो उनके लिए कुछ करने का प्रयास करो जो विकट परिस्थितियों में हैं। यद्यपि इसका यह मतलब नहीं है कि तुम्हारी समस्याएं हल हो जाएंगी, लेकिन तुम्हारे हृदय व विचारों की उदारता के द्वारा तुम एक दुखी आत्मा की शायद मदद करोगे और क्षण भर के लिए तुम अपनी चिंताओं को भूल जाते हो। तुम अब और अपने दर्द पर या अपनी पारिवारिक या आर्थिक समस्याओं पर केंद्रित नहीं रहते हो। तुम एक प्रकार से अपने आप को उनसे मुक्त कर लेते हो। करुणा एक महत्वपूर्ण तत्व है जिसकी उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। यह तुम्हारे विकास के लिए भी अत्यावश्यक है। उसे इसे विकसित करो। अपने आप को सामान्य मानवीय कष्टों में डूबे देने से तुम अपने कष्टों को कम कर पाओगे। तुम इन्हें अधिक बर्दाश्त कर पाओगे।
अपने ऊपर कार्य करना कभी बंद मत करो। यह तुम्हारी उत्कृष्ट रचना है, अंतिम विश्लेषण में सबसे अधिक निर्णायक। जब तुम अपने जीवन का आकलन करोगे तो सबसे महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक के छूट जाने की तुम्हें चिंता नहीं करनी पड़ेगी। अपने बारे में खुद के मूल्यांकन को पैना करो। देर सवेर यह तुम्हें करना ही पड़ेगा। अच्छा होगा कि समय बर्बाद मत करो। हौसला रखो। Pujya Babuji Maharaj.